मैडम आप? सौरी भया मैंने आपको पहचाना नहीं मैडम आपको याद तो होगा ना दो साल पहले आपने एक बिखारी के मुदत के थी अरे भया दो साल पुरानी बात किसको याद रहती है अपने दिमाग को जोड डालो ना सब कुछ याद आजएगा मैडम कुछ दे दो ना अच्छा भया आप ये शोरूम आपका है हाँ मैडम ये शोरूम मेरा ही है वो परस आपका ही था लेकिन फिर भी आपने जूट की बोला कि वो परस आपका नहीं है देखो भया मैं चाहती थी कि आप बहुत महनत करो जो कि आपने बखूबी किया है अब दिखी रहा है लेकिन मैडम वो पैसे आप मुझे डैरिक भी तो दे सकती थी अरे भाया पैसे तो मैं आपको ऐसे भी दे सकती थी पर मैंने इसलिए नहीं दिये ताकि आप मेरा एसान ना मानो इसलिए बस मैंने जूट बोल दिया अब जादा लोड ना लो अपने दिमाग पर मैं आज मैं जो भी कुछ हो न सिरफ आपकी की विएस से हूँ इसके लिए मैं दिल से थैंकियो बना चाता आपको आपको कई मदद की जुरुत होगी ना मुझे जरूर बताना ओके भाईया ठीके अगर किसी की मदद करनी है तो इस तरह करे सोफ करके ना करे अगर वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों के साथ सियार करे